हेलो दोस्तों तो आज की इस वीडियो में हम जानने वाले हैं पूर्णांक की समझ, जो कि क्लास सेवन का पहला अध्याय है और इस अध्याय में हम जानेंगे उनके बेसिक सारांश के बारे में। उनमें हमें क्या क्या चीज़ पढ़ना पड़ता है क्या क्या चीज़ नहीं पढ़ना पड़ता, उन सारे चीज़ों के बारे में हम जानेंगे। जब भी आपको क्वेश्चन में दिया रहे ऊंचाई तो आप उसका उल्टा लिखिएगा गहराई। अगर वृद्धि रहे तो उसका उल्टा हो जाएगा कमी, अगर अधिक रहे तो उल्टा होगा कम, ऊपर रहे तो उसका उल्टा हो जाएगा नीचे, लाभ का हानि, जमा का खर्च। इसको अगर आप याद रखते हैं, अगर लिखा रहेगा दस मीटर ऊंचा तो आप उसको उल्टा लिख सकते हैं दस मीटर गहरा। अब हम जानेंगे पूर्णांक। ये जो पूर्णांक है, पूर्णांक किसे कहते हैं उसके बारे में। यहाँ पे है वैसी संख्या जिसमें धनात्मक एवं ऋणात्मक दोनों संख्या हो उसे पूर्णांक संख्या कहते हैं। यानी पूर्णांक संख्या का परिभाषा हो जाएगा जिसमें धनात्मक, धनात्मक का मतलब हुआ प्लस वाला पॉइंट। धनात्मक किसे कहेंगे? जिसमें प्लस का चिन्ह हो, और ऋणात्मक किसे कहेंगे? जिसमें माइनस का चिन्ह हो। दोनों संख्या हो उसे पूर्णांक कहते हैं, यानी कि उसमें प्लस भी होना चाहिए और माइनस भी होना चाहिए। यहाँ पे देखिए जीरो है, इसके इस तरफ माइनस है और इस तरफ प्लस है। ये हो गया पूर्णांक संख्या। अब हम बात करने वाले हैं योगात्मक प्रतिलोम के बारे में। यहाँ पे जो है योगात्मक प्रतिलोम या योज्य प्रतिलोम, अब इसका हम परिभाषा जान लेते हैं। तो इसका परिभाषा यहाँ पे है, किसी पूर्णांक के विपरीत चिन्ह को उसका योगात्मक प्रतिलोम या योज्य प्रतिलोम कहते हैं। इसका मतलब क्या हुआ कि किसी भी पूर्णांक का कह रहा है, किसी भी पूर्णांक का विपरीत चिन्ह, यानी कि जैसे प्लस में पाँच है यहाँ पे तो उसका उल्टा हो जाएगा माइनस पाँच। यही हो गया इसका योगात्मक प्रतिलोम या फिर योज्य प्रतिलोम। ये था उदाहरण के लिए एक एग्जाम्पल हम यहाँ पे दे चुके हैं। आगे का यहाँ पे टॉपिक है जोड़ घटाव का नियम। हम जो पढ़ते हैं प्लस माइनस माइनस ऐसे करके जो जोड़ घटाव पढ़ते हैं, उसका नियम जो है वो यहाँ पे हम लिख दिए हैं। प्लस माइनस बराबर होता है माइनस चिन्ह बेसी वाला। ये है जोड़ और घटाव में, ये जो आप देख रहे हैं जोड़ घटाव का है, ना समझे कि ये गुना भाग का, गुना का नियम अलग होता है, जोड़ और घटाव के लिए अलग नियम होता है। तो ये हो गया इसका जोड़ और घटाव का नियम। तो प्लस माइनस बराबर हो जाएगा माइनस चिन्ह बेसी वाला। माइनस तो होगा लेकिन देखेंगे उसमें जिसका चिन्ह बेसी रहेगा, अगर प्लस का चिन्ह बेसी है तो प्लस का चिन्ह दे देंगे, अगर माइनस का चिन्ह बेसी है तो माइनस का चिन्ह दे देंगे। अब यहाँ पे है माइनस प्लस बराबर माइनस चिन्ह बेसी वाला, इसमें भी वही कंडीशन है, माइनस माइनस होगा माइनस लेकिन जुटेगा। जैसे कि हम आपको समझाना चाहेंगे, माइनस दस और माइनस पाँच मिल के हो जाएगा माइनस पंद्रह, लेकिन चिन्ह रहेगा माइनस का, जुटेगा लेकिन चिन्ह रहेगा माइनस का। अब हम बात करने वाले हैं गुना का नियम। जो है गुना का नियम में क्या होता है, प्लस गुना प्लस बराबर हो जाएगा प्लस, माइनस गुना माइनस बराबर हो जाएगा प्लस, माइनस गुना प्लस बराबर होगा माइनस, प्लस गुना माइनस बराबर हो जाएगा माइनस। ये इसका था गुना का नियम। अगर आपको यह वीडियो पसंद आए तो हमारे चैनल को लाइक कमेंट शेयर सब्सक्राइब जरूर करें। मिलते हैं अगले वीडियो में।